Hello friends, welcome back to the channel Techishworm Guys, आपको सौगत है आज की इस interesting video में Guys, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि हम meme keyword अपनी Google keyword में कैसे rate कर सकते हैं या हम memes कैसे various social platforms पर share कर सकते हैं और कैसे हम memes create कर सकते हैं तो guys इस video में बनी रहीएगा Be cool and let's start the video कर तो गाइस इसकी लिए हमें अपना फ्लेस्टोड ऑपन करना होगा व्लेस्टोड ओपन करने के बाद हम यहाँ पर सर्च करेंगे मीं चैट कीबोर ट्रेना के बाद हमारे पास यह पेज ओपन हो जाएगा तो गाइस आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का is डिजाइन है मीम चैट मीम सपीदोक टृंट την फर फैस्पेंड दिया है आप भी से इस्ट्राइब विल्टर कर लीजेगा और हम जाने और म्न करने के था आप को इस सपर kita उपन करेंगे open करने के बाद guys next next and let's go वैस अगर आपका पहले से account तो होगा नहीं क्योंकि आप पहले बार यूज़ कर रहे हैं obvious है तो आप यहाँ पर don't have an account yet sign up पर click करके account create कर लिजेगा guys मेरा पहले से account है तो मैं यहाँ पर अपना account login कर लेता हूँ तो guys जब आप login करेंगे तो आप directly इस page पर direct हो जाएंगे and guys आप यहाँ पर अपनी category select कर सकते हैं कि किस category पर आपको memes चाहिए किस category पर आप memes create करना चाहते हैं या किस category पर आप memes देखना पसंद करते हैं तो guys mostly आप सब सारी तरीके की memes देखना पसंद करते होंगे तो आप सब पर एक एक करके टिक कर दीजे जा इसम्हें बहुत सारे options है आप सब पर टिक करने के बाद save पर click कर देंगे अगर आप meme chat keyboard को अपने google keyboard जो आप अपने phone पर अन्डोड phone पर run, जो keyword चल रहाऊक़ अपने एड़ करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर जो keyboard का sign बनना इस पर हम click करेंगे then friends इसके बाद हम activate meme chat keyboard पर click करेंगे then इसके बाद activate meme chat keyboard then guys इसके बाद यह setting पर directly open हो जाएगा then guys इसके बाद हम meme chat keyboard को enable कर देंगे okay तो guys हमारा यह meme chat keyboard automatically google gboard keyboard में add हो गया है guys आप यहाँ पर बहुत तरीके की memes देख सकते हैं थी रोट पर जाकर आप save कर सकते हैं और guys अगर आपको पर पर अच्छी न लगे तो आप report भी कर सकते हैं guys यहाँ बहुत अच्छी अच्छी इंट्रेस्टिंग मेंस आपको आपकी इंट्रेस्टिंगे साफ से मिल जाएगी अब आपको लाइक कमेंट शेयर सब कर सकते हैं और गाइस मैं आपको बताता हूं कि WhatsApp या इंस्ट्रापर आप इसे किस तरीके से यूज कर सकते हैं गाइस जैसे कि आप किसी को मीम के लिए गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारी मीम्स शो हो जाएंगी आप यहाँ पर है फेसिस फ्रिक्वेंट बाइज जो भी आपने हाँ पर फ्लेक्ट कि होंगे स्टार्टिंग में उसी टॉपिक के उपर आपको आपर मिल जाएंगी और यहाँ पर आप कोई भी टॉपिक के उपर मीम सच कर सकते हैं फिर आप सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही कमेंट करके ज़रूर रताएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी हो और गाइस थैंक यू पर वौचे इस वीडियो और प्लीज लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना और इस वीडियो को ज़्याद साथ शेयर करना थेंक यू एंड वा नाइस जे